नमस्कार साथियों, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। साथियों, KBC Nano की जो मोस्ट अवेटिंग बुक थी इंग्लिश मीडियम वाली, वो आ चुकी है। बुक जो है आज सुबह में ही आई है। ये आपका हिंदी मीडियम वाला जो बुक है, इसको पहले भी हम लोगों ने रिव्यू कर रखा था। इसका पूरा कंप्लीट हम लोगों ने ट्रेंड एनालिसिस भी किया था बीपीएससी मेंस एग्जामिनेशन के पर्पज से। और ये वाली जो हिंदी मीडियम वाली बुक है, ये ऐप एंड वेबसाइट सब जगह लाइव भी है। इसका रिव्यू वीडियो भी हम लोगों ने कर रखा था। इंग्लिश मीडियम वाले साथियों का लगातार शिकायत आ रहा था कि यार हिंदी मीडियम वाला तो तुमने ले आया, बट इंग्लिश मीडियम वाले का क्या। तो इंग्लिश मीडियम वाला थोड़ा डिले हो गया था आने में, तो ये बुक जो है आ चुकी है, सुबह में आज आई है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया। तो आइए बिना देर किए हुए बुक को देखते हैं। इंग्लिश मीडियम में आप कवर देख सकते हो, 1993 से लेकर 2021 तक आपको सॉल्व पेपर इसमें मिलता है। बीपीएससी मेंस 2022 वाला एडिशन है बुक का, और KBC Nano पब्लिकेशन की book by Anisha Bharti ma'am, जो कि एसडीएम भी हैं। <clears throat> बुक की जो सबसे बेस्ट पार्ट है, मैंने हिंदी मीडियम वाले में बताया था कि इसमें आपको सब्जेक्ट वाइज कैटेगराइजेशन तो है ही, उसके अंदर अंदर जो टॉपिक वाइज कैटेगराइजेशन है वो भी आपको मिलता है। तो पहले बुक की प्राइस हम लोग देख लेते हैं। तो जैसा आप लोग देख सकते हैं कि थ्री हंड्रेड नाइन्टी रुपीज बुक की प्राइस है, ठीक है, KBC Nano पब्लिकेशन की बुक। इसमें जो है आपका बीपीएससी मेंस का एग्जामिनेशन का सिलेबस मिलता है। और उसके बाद जो आप देखिए, जैसा पेपर वन में जो है साथियों, modern history of India and art and culture जो है वो आपको इसमें मिलता है। उसके बाद current events of national and international importance जो पेपर वन में आता है, और statistical analysis, graphs and diagrams जो डीआई हो गया, और आपका history, modern history, art and culture हो गया, और करंट इवेंट वाला टॉपिक हो गया, आईआर वाला टॉपिक हो गया, वो आपका पेपर वन। पेपर टू में आप देख सकते हो Indian polity, Indian economy, geography of India, then आपका the role of impact of science and technology, यानी कि साइंस एंड टेक जिसे हम लोग कहते हैं। तो ये आपका पूरा complete paper one and paper two का आपने यहाँ पे देख लिया, जो भी इसमें टेबल ऑफ कंटेंट्स है, जो भी सिलेबस है। अब आपका सबसे बेस्ट पार्ट जो है इस बुक का, सब्जेक्ट वाइज कैटेगराइजेशन तो है ही। अब इसमें आप देख सकते होंगे कि modern history of India is divided into around five parts, जिसमें आपका आर्ट एंड कल्चर है, ट्राइबल रिवॉल्ट्स है, रिवॉल्ट ऑफ 1857 है, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल है, एजुकेशन एंड अदर पॉइंट है। तो ये सारे चैप्टर वाइज आपका, uh, जिसको हम लोग अध्यायवार, जो हिंदी मीडियम वाले में हम लोगों ने देखा था, अध्यायवार हल प्रश्न पत्र, यानी कि टॉपिक वाइज सॉल्व पेपर। तो ये सारा टॉपिक आपका इसमें आ, किया हुआ है इस तरीके से सेग्रीगेट। उसके बाद करंट इवेंट्स, उसके बाद statistics, Indian polity as it is, Indian economy में आप देख सकते हो Indian economy and geography of India वाला जो टॉपिक है वो लगभग आप इसमें देख सकते हो कि जो जो टॉपिक्स हैं बहुत सारे टॉपिक्स जो हैं इंडियन इकोनॉमी और ज्योग्राफी ऑफ इंडिया में कॉमन है, जैसे कृषि वगैरह है तो वो कॉमन हो जाता है, तो आप इसमें देख सकते हो कि इसको सेम कर दिया गया चैप्टर सब्जेक्ट एंड then इसका कैटेगराइजेशन आप यहाँ पे देख सकते हो। क्वेश्चंस रिलेटेड विद बिहार, ये टॉपिक हो गया। फाइव ईयर प्लान नीति आयोग जो होता है पंचवर्षीय योजना, स्मॉल इंडस्ट्री लघु उद्योग, एग्रीकल्चर कृषि, economy development, poverty, questions related with economics, government's plan and policies यानी कि जो भी योजनाएं हैं, questions related with geography and then population. और उसके बाद आप देख सकते हो साइंस एंड टेक, इसको भी डिवाइड किया गया है दूसरे दूसरे मतलब डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स में, सब टॉपिक्स में। आपका nuclear energy, alternative source of energy, questions related with biotechnology, computer, health and medical science, technology, environmental and pollution, agriculture, miscellaneous, ये सारा आपको इसमें मिलता है। उसके बाद आप इसमें देख सकते हो कि जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पूछे गए हैं उसका भी आपको यहाँ पे समावेशी अध्ययन मिलता है। जैसे आर्ट एंड कल्चर एक टॉपिक था आपका modern history of India, Indian art and culture में, तो आर्ट एंड कल्चर से कौन कौन से क्वेश्चंस हैं आप ये देख सकते हो कि bring out the main features of Patna Kalam painting that was asked in 66th BPSC that was held in 2021। तो ये क्वेश्चन आपका छियासठवीं से। Discuss the features of Pala art and architecture and its relationship with Buddhism, पैंसठवीं में ये पूछा गया था। Discuss the features of Mauryan art and architecture and its relationship with Buddhism, ये दोनों क्वेश्चन जो है आपका लगभग सिमिलर, ये आपका चौसठवीं में पूछा गया था। Examine the salient features of Patna Kalam painting style, तिरसठवीं में पूछा गया था। पटना कलम वाला जो क्वेश्चन है वो अराउंड मैच भी करता है, रिपीट होता है रेगुलर इंटरवल्स ऑफ टाइम में। Throw light on Mauryan art and analyse its impact on Bihar, साठ से बासठवीं में पूछा गया था। Bring out the salient features of Patna Kalam painting, छप्पन से उनसठवीं में पूछा गया था। आपने देखा छियासठवीं में भी पूछा गया, तिरसठवीं में भी पूछा गया, फिर आपका छप्पन से उनसठवीं में भी पूछा गया। Discuss the salient features of Mauryan art, Mauryan art आपका यहाँ भी पूछा गया था चौसठवीं में, एंड आपका यहाँ पे भी तिरपनवीं से पचपनवीं में पूछा गया। उसके बाद discuss the salient features of Patna Kalam and painting style, again it is repeating. Analyse the salient features of Mauryan art and architecture, describe the salient features of Pala architecture and sculpture, discuss the chief characteristics of Patna Kalam's painting, critically examine the chief characteristics of the Mauryan art, critically examine the salient features of Pala art, identify the main features of the Mauryan art as found from Bihar, give a description of the main features of Pala art in Bihar, what are the distinctive features of Mauryan sculpture, write an essay on the art and paintings of Bihar. तो ये जो भी क्वेश्चंस आपके आर्ट एंड कल्चर वाले टॉपिक से पूछे गए, छियासठवीं में हो या पैंसठवीं में हो, ये आपके एकदम करंट का बुक है, तो इसमें आपका छियासठवीं जो 2021 में होता उसका भी क्वेश्चंस का आपको कलेक्शन मिल जाएगा। उनचालीसवीं तक का आपको इसमें मिलता है। उसके बाद जैसे हम लोग आगे बढ़ते हैं आर्ट एंड कल्चर के बाद, यहाँ पे देख सकते हो अपने नोट में भी आपको कुछ कुछ टॉपिक्स यहाँ पे दिए गए हैं। उसके बाद आप देखिए कि हिस्ट्री जो आर्ट एंड कल्चर था, modern history of art and India, तो उसमें modern history of India and Indian Indian culture जो टॉपिक था उसमें हम लोगों ने देख लिया आर्ट एंड कल्चर से जो भी क्वेश्चंस हैं उनचालीसवीं तक। उसके बाद हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं कि ट्राइबल रिवॉल्ट्स जो टॉपिक है, जो आपका इसमें आर्ट एंड कल्चर में and history, modern history of India. तो ट्राइबल रिवॉल्ट से जो जो क्वेश्चंस हैं उसका आपको यहाँ पे पूरा कलेक्शन मिलता है। अगेन जैसे मैं एक पढ़ के आपको बता देता हूँ कि जो ट्राइबल रिवॉल्ट्स में अभी रिसेंटली छियासठवीं में पूछा गया था, what were the causes of Santhal revolt, what were its course and outcome, ये क्वेश्चन हम लोगों ने भी गेस करा था। और examine the characteristics of the Birsa movement, ये दोनों क्वेश्चन हम लोगों ने गेस करा था जो क्वेश्चन आया था। ट्राइबल रिवॉल्ट से जो है दो क्वेश्चन आपका छियासठवीं BPSC में पूछा गया था, आप देख सकते हो यहाँ पे। उसके बाद चौसठवीं में भी एक क्वेश्चन आपका था कि examine the characteristics of the tribal protest in the nineteen century with suitable examples, give reasons for their failure, चौसठवीं में पूछा गया था। तिरसठवीं में अगेन संथाल वाला जो रिवॉल्ट था उसका क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद संथाल अपराइजिंग और इसके कॉन्सिक्वेंसेज जो छप्पनवीं से उनसठवीं में पूछे गए थे। आप आराम से क्वेश्चंस भी एक एक देख सकते हो। The underlying object of the Birsa movement was internal purification and desire to remove the alien government. Explain, discuss the causes and revolts of the Santhals. जो अगेन आप क्वेश्चंस देख रहे हो कि कुछ कुछ क्वेश्चंस जो अगर हम लोग ट्रेंड एनालिसिस अच्छे से देखें, जैसे हम लोगों ने यहाँ पे देखा कि पटना कलम वाला क्वेश्चंस रेगुलरली रिपीट होता है, उसके बाद आपका मौर्यन आर्ट वाला क्वेश्चंस भी रेगुलरली रिपीट होता है। उसी तरीके से हम लोगों ने देखा कि संथाल वाला मूवमेंट जो है वो क्वेश्चन, उसके बाद आपका जो है बिरसा वाला मूवमेंट भी जो क्वेश्चन है रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम में रिपीट होता है। तो ये आपका ट्रेंड एनालिसिस भी हम लोग इस वीडियो में करते चलेंगे, बुक का कंप्लीट रिव्यू भी करेंगे। तो आपने देखा ट्राइबल रिवॉल्ट से ये सारे क्वेश्चंस, आप वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हो कि किस साल कौन सा क्वेश्चन पूछा गया। उसके बाद आपका रिवॉल्ट ऑफ 1857, ये भी एक आपका टॉपिक था, <clears throat> रिवॉल्ट ऑफ 1857। इससे आपका जो पैंसठवीं में छियासठवीं में कोई क्वेश्चन नहीं आया था, पैंसठवीं में आया था कि what were the causes of revolt of 1857 and what effect did it have in Bihar. उसके बाद discuss the contribution of Bihar to the uprising of 1857 AD, तिरसठवीं में जो पूछा गया था revolt of 1857, modern India का टॉपिक, मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ बिहार भी कह सकते हो इसको, क्योंकि बिहार के परिप्रेक्ष्य में भी क्वेश्चंस आते हैं, मेंस एग्जामिनेशन हो या फिर पीटी हो। और साथ ही आप लोगों को ये भी बता दें कि आपके प्यार और आशीर्वाद के कारण जो है हम लोगों ने BPSC प्रीलिम्स का भी एक कोर्स लॉन्च किया है, क्रैश कोर्स है वो, जिसमें हम लोग एक एक टॉपिक, एक एक सब्जेक्ट, एक एक सब टॉपिक को देखेंगे मैराथन वाइज, और उसके साथ साथ आपको जो है फ्री पीडीएफ नोट्स भी हैंड रिटन फॉर्मेट में मिलेंगे। और ये हमारे यूट्यूब चैनल पे भी लाइव चल रहा है course, student Saathi YouTube channel guys, जिसपे आप ये वीडियो अभी देख पा रहे होंगे। तो अगर चैनल सब्सक्राइब करते हो, मैं तो बोलता भी नहीं डायरेक्ट, अगर आप चैनल सब्सक्राइब करते हो तो आपका ही बेनिफिट है गाइस, क्योंकि आपके ही प्यार के कारण जो हम लोग ये सारे कंटेंट लाते रहते हैं रेगुलर इंटरवल ऑफ टाइम में, तो आपको अपडेट भी हो, पता चलता रहेगा कि हाँ कौन सा मटेरियल अभी लेटेस्ट में आया हुआ है। और उसके साथ साथ जो है हम लोग कोर्स भी अब हम लोग शुरू करेंगे different different examinations point of view से, तो वो भी आपके लिए बेनिफिशियल होगा। तो रिवॉल्ट ऑफ 1857 का आपने यहाँ पे क्वेश्चंस देख लिया। उसके बाद आप यहाँ पे देखो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल, जिसमें छियासठवीं से आपका तीन क्वेश्चंस इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल से आया था। तो एक क्वेश्चन जो था आपका चंपारण सत्याग्रह, जो हम लोगों ने भी गेस करा था और वो क्वेश्चन भी आया था, जिसमें हम लोगों ने आंसर राइटिंग स्टाइल के साथ एक वीडियो भी बनाया हुआ है, ऊपर आई बटन पे भी आपको कहीं ना कहीं दिख रहा होगा। उसमें हम लोगों ने बताया था how to write answer in in mains examination. उसी में हमने ये चंपारण सत्याग्रह को किया था। तो ये आपका क्वेश्चन था कि Champaran Satyagraha was a watershed in the freedom struggle, explain. तो ये छियासठवीं में पूछा गया था। Discuss Nehru's views on communalism and secularism, ये आपका छियासठवीं BPSC में पूछा गया था। Write short short notes on any of the following, छियासठवीं में पूछा गया था। तो कौन सा था? तो गांधीज व्यूज ऑन सत्याग्रह, ठीक है, Jayaprakash Narayan on the Quit India movement and Subhash Chandra Bose and the INA. और अभी हाल ही में सुभाष चंद्र बोस की जयंती भी मनाई गई है, तो वो भी हम लोगों ने देखा। और इसके बाद आप देख सकते हो कि पैंसठवीं में जो क्वेश्चन पूछा गया था कि write a short note on Swami Sahajanand and the Kisan Sabha movement. उसके बाद पैंसठवीं में भी आपका तीन क्वेश्चन आया हुआ था गाइस। तो explain the social and economic ideas of Ram Manohar Lohia and Jayaprakash Narayan. और write short notes on the following में जो है तीन क्वेश्चंस आपसे पूछे गए थे, जिसमें से एक को आपको आंसर करना था। तो एक था आपका doctor Rajendra Prasad and the national movement, Gandhi ji views on the caste and religion, the Dalit movement in India in Bihar, ये क्वेश्चन भी हम लोगों ने गेस करा था। चौसठवीं में भी आपको जो है चार क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हो पूछा गया था इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल वाले टॉपिक से, यानी कि सब्जेक्ट से। तो इसमें जो है आपका देखिए critically examine the evolution of Bihar and evolution of Indian nationalism since the late nineteen century. चौसठवीं में Champaran Satyagraha is a watershed in the freedom struggle, elucidate, ये आपका चौसठवीं में भी और छियासठवीं में भी ये क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हो रिपीट हुआ है। तो ये ट्रेंड एनालिसिस वाला वीडियो बनाने का मेन उद्देश्य यही है कि आपको इन सब चीजों से भी अवेयर किया जा सके, जो भी नए अभ्यर्थी हैं और या जो प्रिपरेशन कर रहे हैं मेंस के लिए, अपकमिंग एग्जामिनेशन के लिए। चौसठवीं में आपका उसके बाद जो है what were the reasons behind overseas immigration in the nineteen century of British India, discuss in the light of the indenture system with special reference to Bihar, यानी कि बिहार के परिप्रेक्ष्य में इसका आंसर करना था। चौसठवीं में एक क्वेश्चन और आया था आपका write short note on the following, इसमें आपका था working class and national movement, impact of census of 1881 on the caste and religious identities and Nehru and secularism. जो नेहरू एंड सेकुलरिज्म का क्वेश्चन है वो आप यहाँ पे भी देखा था हम लोगों ने कि रिपीट हुआ है। उसके बाद तिरसठवीं में भी आप देख सकते हो कि दो क्वेश्चन बैक टू बैक पूछे गए थे, जिसमें गांधी जी का social and cultural thought and discuss the causes of the results of Champaran Satyagraha in Bihar 1917। और एक था आपका discuss the people's participation in Bihar during the Quit India movement of 1942।
<clears throat> आप एक एक क्वेश्चन आराम से पॉज करके भी देख सकते हो। यहाँ पे आपका साल दिया हुआ है, जो जो क्वेश्चंस पूछे गए थे। ये आपका जो टॉपिक है वो है इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है हिस्ट्री आर्ट एंड कल्चर में। Indian freedom struggle is a very important topic because it plays a crucial role in the mains examination. आपने देखा कि बैक टू बैक दो तीन क्वेश्चंस आपका पूछा जाता है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो लगातार आपका क्वेश्चन जो है पूछा गया। साठ से बासठवीं में भी इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल से जो है तीन क्वेश्चन यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप देख सकते हो तीन क्वेश्चन आया था। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो जो जो क्वेश्चन पूछे गए थे, एजुकेशन एंड अदर पॉइंट, ये भी आपका टॉपिक है हिस्ट्री आर्ट एंड कल्चर में। तो आप इसमें देख सकते हो कि पैंसठवीं में जो एक क्वेश्चन आया था, तिरसठवीं में आया था, साठ से बासठवीं में आया था। आप क्वेश्चन आराम से वीडियो पॉज करके भी देख सकते हो। जैसे एक था question, describe the spread of western education in Bihar between 1858 to 1914, discuss the development of western education in Bihar from 1857 AD to 1947 AD। तो ये आपका ये सारा क्वेश्चन पूछा गया था, आप आराम से वीडियो पॉज करके भी देख सकते हो। सबसे इंपॉर्टेंट अभी हम लोगों ने देखा कि इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल वाला जो टॉपिक है, इससे क्वेश्चंस आपका दो तीन दो तीन क्वेश्चन हर साल आता ही है। ऐसे सारा टॉपिक इंपॉर्टेंट है गाइस, ऐसा नहीं है, बट ट्रेंड एनालिसिस के हिसाब से हम लोगों ने देखा कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपका इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल से ज्यादा है in history art and culture. अब यहाँ से जो है आपका आंसर राइटिंग शुरू होता है। जो भी क्वेश्चंस हम लोगों ने यहाँ पे देखा था साथियों, जैसे जो सबसे पहला क्वेश्चन था आपका modern history of India and Indian culture में, bring out the main features of the Patna Kalam painting, वो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। कैसे आंसर करना है ये यहाँ पे पॉइंट दिया गया है, हाउ टू राइट आंसर। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो आंसर राइटिंग किस हिसाब से किया गया वीडियो में। Features of the Patna Kalam style, मतलब आपका पूरा जो भी टॉपिक्स है उसके अंदर के जो भी सब टॉपिक्स है उसको जो है ब्रेक डाउन करके उसको एक्सप्लेन किया गया है, है ना। कीज टू रिमेंबर भी आपको यहाँ पे दिया गया कि ये सारी चीज़ें भी जो है आपको आंसर राइटिंग करते समय याद होनी चाहिए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से। उसके बाद उसी तरीके से जो है discuss the features of Pala art and architecture and its relationship with Buddhism, ये भी आपका यहाँ पे जो है पूरा कंप्लीट आंसर राइटिंग आपको इसी तरीके से मिलता है इसमें, आप देख सकते हो इसमें डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन, एक्सप्लेनेटरी फॉर्मेट में, आंसर राइटिंग के फॉर्मेट में पूरा आंसर। उसके साथ साथ आपको की टू रिमेंबर भी दिया रहेगा कि जो भी टॉपिक्स का आपका यूज होगा आंसर राइटिंग करने में, ठीक है ना। जैसे आप यहाँ पे देखिए की टू रिमेंबर में लिखा हुआ कि make the Pala period buildings, sculptures and other art style memorable, ये आपको करना है आंसर राइटिंग करते समय अगर ये क्वेश्चन आता है तो। या remember the arts influenced by Buddhism, तीसरा क्वेश्चन यहाँ पे उसका आंसर राइटिंग आज शुरू हो जाता है key to remember, key to answer के साथ। आपको बुक के अंदर में फोटोज एंड इमेजेस भी मिलेंगे, डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन। अब यहाँ पे आप रिवॉल्ट ऑफ 1857 वाला देख सकते हो, ये आपका क्वेश्चन था जो पीछे हम लोगों ने देखा था, एंड इसका आंसर यहाँ पे आप Impact of the revolt of 1857, ये जो क्वेश्चन था, what were the causes of revolt of 1857 और what effect did it have on Bihar. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि इसको सिग्रीगेट यहीं पे कर दिया गया, impact of the revolt of 1857। यहाँ पे आपका की टू रिमेंबर भी यहाँ पे फिर से दिया हुआ है, जो कि ये यूएसपी है बुक की। सारे क्वेश्चन, सारे टॉपिक, सारे सब टॉपिक्स इसी तरीके से आपका जो है इसमें एक्सप्लेन करा गया है। अब आते हैं हम लोग BPSC मेंस पेपर वन के सेक्शन टू में, जो कि है current events of national and international movement, international importance. तो आप देख सकते हो कि छियासठवीं BPSC में आपका ये पांच क्वेश्चन जो है इस वाले टॉपिक से, करंट इवेंट्स वाले टॉपिक से आया था। और इसमें जो है आप देख सकते हो कि छियासठवीं में जो सबसे पहला क्वेश्चन था कि which organisation launch the world's first commercial rocket powered by biofuel Stardust 1.0, explain in detail. ये आपका करंट का क्वेश्चन था। Explain the twelfth BRICS summit, major emerging issues, partnership for the global stability, shared security and innovative growth of the development. ये क्वेश्चन हम लोगों ने गेस करा था जो आया था। Examine the recent basic features and provisions of the Atmanirbhar Bharat Rozgar Yojana after the spread of COVID nineteen pandemic with reference to India. ये भी क्वेश्चन का लमसम हम लोगों ने एक टच किया था कि हाँ ये क्वेश्चन भी मोस्ट प्रोबेबल है कोविड नाइन्टीन से रिलेट करके। वो अभी ये क्वेश्चन आपका आया था जो कि छियासठवीं मेंस में पूछा गया था। Discuss the discuss between the Indian India European broad based trade and investment agreement. Discuss about Harit Bharat Sankalp, a mobile app to promote environmental protection and sustainability in India. तो ये आपका छियासठवीं में पांच क्वेश्चन पूछा गया था, पैंसठवीं में आपका चार क्वेश्चन था, चौसठवीं में भी आपका पांच क्वेश्चन था, तिरसठवीं में आपका पांच क्वेश्चन था। पूरा इसमें आप देख सकते हो पूरा समावेशी है क्वेश्चन का। यहाँ उनचालीसवीं तक आपका लास्ट जो है पूछा गया था करंट इवेंट्स वाले टॉपिक से, उसका पूरा क्वेश्चन यहाँ पे फिर से आपका आंसर शुरू हो जाता है जो हम लोगों ने देखा था। तो छियासठवीं BPSC में जो पूछा गया था उसका यहाँ पे आपको key to answer, again the USP of the book, उसके साथ साथ आपको डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हो किस तरीके से आपको आंसर राइटिंग करना है। ठीक है, सेम उसी तरीके से ब्रिक्स वाला जो क्वेश्चन था यहाँ पे आप देख सकते हो उसका पूरा आपको डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन इसमें मिलता है। तो ये हो गया आपका करंट इवेंट्स। उसके बाद हम लोग चलते हैं paper two, BPSC mains paper two, Indian polity. Indian polity से छियासठवीं में चार क्वेश्चन जो थे आप देख सकते हो। The role of the president of India is like an old man in the family who has all the authorities. However, he cannot do anything effective if the naughty young members of the family do not listen to him. इसको आपको इवेल्युएट करना था। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और काफी अलग तरीके से जो है इसको काफी ट्विस्टेड फॉर्मेट में जो है ये क्वेश्चन आपको पूछा गया था। Indian federal structure is constitutionally oriented towards the central government, explain.
ये आप क्वेश्चन आराम से देख सकते हो, छियासठवीं में जो पूछा गया था। पैंसठवीं में भी आपको जो क्वेश्चन पूछा गया था इंडियन पॉलिटी से, like do you agree with the view that our constitution has given fundamental rights by one hand and taken them back by another hand. इस तरीके से जो आपका जो भी क्वेश्चंस आपका पूछा गया था, कंप्लीट क्वेश्चंस का कलेक्शन उनचालीसवीं तक इंडियन पॉलिटी से। अगेन आपका आंसर राइटिंग जिस तरीके से था, key to remember, key to answer के साथ, और उसके बाद डिटेल्ड एक्सप्लेनेटरी फॉर्मेट में सेग्रीगेट करके टॉपिक्स एंड सब टॉपिक्स को जो है आपका एक्सप्लेन आंसर यहाँ पे बनाया गया था। इंडियन पॉलिटी हम लोगों ने देख लिया, पूरा उनचालीसवीं तक का आपको इसमें पेपर मिलता है। तो ये पूरा आपका जो है इंडियन पॉलिटी, उसके बाद आपको जो भी और दूसरे सब्जेक्ट्स हैं ये इसमें थोड़ा सा ढूंढना पड़ जाता है। जैसे आपका यहाँ पे जो है ये आपका ज्योग्राफी वाला टॉपिक हो गया। इसमें आपको ज्योग्राफी वाले में आपको जो है इमेज इलस्ट्रेशन, ग्राफ और मैप वगैरह के थ्रू जो है एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है। ये यहाँ से जो है आपका सेक्शन थ्री, सेक्शन टू तो हम लोगों ने पॉलिटी देखा था, उसके पहले भी कोई सेक्शन था जो छूट गया, जो कि ज्योग्राफी था आपका बेसिकली, वो आपको बुक के बीच में ही है कहीं पे, पॉलिटी के बाद ज्योग्राफी था। अब इसमें हम लोग देख लेते हैं साइंस एंड टेक, जो BPSC मेंस पेपर टू का जो सेक्शन थ्री है, साइंस एंड टेक से जो है छियासठवीं बीपीएससी में क्वेश्चन जो पूछा गया था कि India is the second worst affected COVID nineteen nation in the world, a fast vaccination process along with the social distancing and mask use is the only solution to overcome the deadly virus. Describe the role played by our nation in the countering COVID nineteen situation, keeping in view the make in India concept propounded by the prime minister. ये आपका क्वेश्चन था, पूरे एक तरीके से जो है आपसे पूरा डिटेल में जो है इसमें क्षमा बांधते हुए जिसको कहते हैं हम लोग, क्वेश्चन का माहौल बनाते हुए आपको सवाल पूछा गया। कोविड नाइन्टीन से डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं था, बट आपको इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया गया था। तो ये आपका साइंस एंड टेक से जो छियासठवीं में पूछा गया था क्वेश्चन, चार क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हो बैक टू बैक जो पूछे गए थे। पैंसठवीं में भी आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि in India make in India is a type of Swadeshi movement launch by Modi government to promote this movement, discuss the role of science and technology by citing the examples in the detail. तो ये सारे क्वेश्चंस आपके पूछे गए थे। इसमें अंदर में भी आप देख सकते हो न्यूक्लियर एनर्जी से जो जो क्वेश्चंस पूछे गए थे, अल्टरनेटिव सोर्स ऑफ एनर्जी से जो क्वेश्चंस पूछे गए थे, questions related to the biotechnology जो हम लोगों ने बुक के स्टार्टिंग में भी देखा था, कंप्यूटर से जो क्वेश्चंस पूछे गए थे, हेल्थ एंड मेडिकल साइंस से जो क्वेश्चंस पूछे गए थे, टेक्नोलॉजी से जो क्वेश्चंस पूछे गए थे, एनवायरमेंटल एंड पॉल्यूशन से जो क्वेश्चन पूछे गए थे, ये सारा आपको इसके अंदर में मिलता है डिटेल्ड एक्सप्लेनेटरी फॉर्मेट में, जैसा हम लोगों ने पहले भी देखा था, जो कि की टू आंसर, उसके बाद आपका detailed answer with answer writing style, जिसमें we have a starting point, we have a body type, we have a conclusion point. तो उस तरीके से जो है आपका आंसर राइटिंग किया गया है उस uh, पूरा मतलब जो बेसिकली जो मेंस का जो फॉर्मेट होता है। एक चीज छूट गया था डीआई, ठीक है, स्टैटिस्टिक्स जो वाला जो टॉपिक था, ये जो आपका statistical analysis, graphs and diagrams वाला जो टॉपिक था ये बेसिकली छूट गया था। ज्योग्राफी भी छूट गया था, ज्योग्राफी अंदर में है एक्चुअली, उसे ढूंढना पड़ेगा। और आप देख सकते हो स्टैट्स वाला भी जो क्वेश्चन था आपका पूरा कंप्लीट आप यहाँ पे देख सकते हो। जो जैसे पैंसठवीं में जो क्वेश्चंस आए थे, जो छियासठवीं में जो क्वेश्चंस आए थे, ग्राफ्स के थ्रू, इमेजेस के थ्रू, स्टैटिस्टिकल एनालिसिस के थ्रू, डेटा के थ्रू, जो भी है आपका पूरा क्वेश्चंस का कंप्लीट सॉल्यूशन। तो मतलब इसमें आपको GS paper one, GS paper two यानी कि history, art and culture, Indian polity, Indian economy, science and tech, data interpretation, current events, international relations in reference to Bihar, ये सारा कुछ आपको इसमें मिलता है क्योंकि ये BPSC के लिए ओरिएंटेड है। BPSC मेंस का पूरा कंप्लीट क्वेश्चन बैंक है। आप इसमें देख सकते हो डीआई का सारा क्वेश्चन आपका इसमें सॉल्व है। डीआई के बाद ही आपका इंडियन पॉलिटी वाला शुरू हुआ था। इंडियन ज्योग्राफी भी है कहीं अंदर में, ज्योग्राफी और इकोनॉमी एक साथ था क्योंकि हम लोगों ने शुरू में ही देखा था कि ज्योग्राफी और इकोनॉमी एक पैरेलल सब्जेक्ट भी था। हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हो, देखो यहाँ पे इंडियन इकोनॉमी एंड ज्योग्राफी, ये वाला हम लोगों ने एक्चुअली स्किप कर दिया था, नहीं मिला था। ये आप देख सकते हो छियासठवीं में जो है आपका चार question Indian economy and geography को जो है एक ही मानते हैं क्योंकि लगभग बहुत सारे पॉइंट्स है, बहुत सारे चैप्टर्स है जो कि कॉमन है दोनों सब्जेक्ट्स में। तो आप देख सकते हो छियासठवीं में जो क्वेश्चन पूछा गया था, पैंसठवीं में जो क्वेश्चन पूछा गया था, वीडियो पॉज करके भी एक एक क्वेश्चन देख सकते हो। रिपीटेशन भी है क्वेश्चंस का, तो ट्रेंड एनालिसिस, इसीलिए बेसिकली इस वीडियो को हम लोगों ने ट्रेंड एनालिसिस का भी नाम दिया क्योंकि हम लोगों ने ये भी बताया कि कौन कौन से क्वेश्चन, कौन कौन से सब्जेक्ट, कौन कौन से टॉपिक जो है वो कॉन्टिन्यूसली रिपीट होते हैं within a frame of time. तो ये आपका उसी तरीके से पूरा कंप्लीट आंसर राइटिंग सारा आपने देख लिया। यहाँ पे जो भी आपका टेबल ऑफ कंटेंट था ये पूरा कलेक्शन इस बुक के अंदर में आपको मिलता है। ये बुक जो है KBC Nano की है। अगर ये बुक आपको ऑर्डर करना है तो डिस्क्रिप्शन में साथियों इसका लिंक है। हिंदी मीडियम वाले को भी हम लोगों ने पहले रिव्यू कर दिया था। दोनों बुक का लिंक हम लोगों ने डिस्क्रिप्शन में डाल रखा है, किताब वाले ऐप पे भी लाइव है। And so please go and check out the description. साथ ही हमारा पीटी का जो मैंने बताया एक फटाफट क्रैश कोर्स हम लोगों ने शुरू किया, वो भी लाइव है Student Saathi यूट्यूब चैनल पे। तो so please like, share and subscribe our YouTube channel क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है आप सभी के लिए जो BPSC रिलेटेड प्रिपरेशन करते हैं या जो भी जनरल कंपटीशन एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन करते हैं। तो थैंक यू साथियों, thanks for watching this entire video and all the very best for your upcoming examination. Thank you so much. Thank you.